पटना के स्पोर्ट्स के जो दीवाने हैं, स्पोर्ट्स लवर हैं, उनके लिए एक गजब की खुशखबरी है, क्योंकि दिसंबर के महीने में पटना में स्पोर्ट्स के जो बड़े-बड़े इंटरनेशनल नाम हैं, बड़े-बड़े इंटरनेशनल खिलाड़ी हैं, उनका जमावड़ा लगने वाला है। और इनके साथ-साथ जो बॉलीवुड के सेलिब्रिटी हैं, बॉलीवुड के हीरो हीरोइन, इन लोगों का भी जमावड़ा लगेगा, क्योंकि यहाँ पर एक ऐसा लीग शुरू होगा जिसमें विदेशों से पूरे विश्व भर के एक से बढ़कर एक खिलाड़ी पहुंचते हैं और जिन टीमों के लिए ये खिलाड़ी खेलते हैं उनके टीमों के मालिक बड़े-बड़े उद्योगपति, बड़े-बड़े बॉलीवुड के सेलिब्रिटी, बड़े-बड़े फिल्म स्टार, ये लोग भी पहुंचते हैं। और इसके लिए खास तौर पर जो पटना का एक स्टेडियम है, Patliputra Sports Complex, उसको तैयार किया जा रहा है। इस स्टेडियम में करोड़ों करोड़ रुपए लगाए जा रहे हैं और जो सारा सामान है खास तौर पर स्टेडियम को तैयार करने के लिए अमेरिका से सब सामान आ रहा है। अब ये लीग कौन सा है, तो दरअसल ये एक Pro Kabaddi League चलता है जो काफ़ी इंडिया में फेमस है, लगातार इसका सीजन चलते रहता है। और पटना पायरेट्स नाम की जो पटना की टीम है, तीन बार इसकी विजेता भी रह चुकी है, उसका दसवां सीजन शुरू होने वाला है और पाँच साल के लंबे इंतजार के बाद फिर से इसकी मेजबानी करने का मौका पटना को मिल सकता है। अब इसके बारे में क्या कुछ कहा जा रहा है, कैसे तैयारी हो रही है, कैसे अमेरिका से सारा सामान मंगाया जा रहा है, हर चीज विस्तार से आपको वीडियो में आगे बताएंगे। पर उससे पहले नमस्कार, Janta Junction देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। जिस प्रकार से क्रिकेट में आईपीएल चलता है, इंडियन प्रीमियर लीग, उसमें क्रिकेट को लेकर अलग-अलग टीमें बनाई जाती हैं, पूरे देश से अलग-अलग शहरों के नाम पे बड़ी-बड़ी टीमें हैं। वैसे ही अगर आप कबड्डी में रुचि रखते हैं, वैसे तो कबड्डी काफ़ी फेमस है क्योंकि Pro Kabaddi League का दसवां सीजन चलने वाला है और अभी तक ये पूरे देश में गजब का चर्चा है इसने पा लिया है। हॉटस्टार जो इसको प्रसारित करता है उस पर करोड़ों की संख्या में एक बार में लाइव स्ट्रीम पर लोग देखने जाते हैं और इससे जो Pro Kabaddi League का चर्चा काफ़ी है। इसमें एक टीम खेलती है जिसका नाम है पटना पायरेट्स, जो लगातार तीन बार विजेता रही है और बिहार का नाम और पटना का नाम इसने काफ़ी ऊंचा किया है। पटना के पास एक रिकॉर्ड है कि लगातार तीन बार किसी टीम ने, या तीन बार भी, क्योंकि तीन बार अभी तक दूसरी कोई टीम नहीं है जिसने Pro Kabaddi League का सीजन जीता हो, इसका खिताब जीता हो। पटना इकलौती ऐसी टीम है जिसके पास तीन खिताब है। इसके अलावा लगातार ये तीनों बार ये सीजन जीतने का रिकॉर्ड भी पटना के पास है। और इसके साथ साथ एक और रिकॉर्ड है कि पहली ऐसी टीम है जिसने अपने खिताब को, अपने टाइटल को दो बार आगे जारी रखा है, लगातार उसको बचाए रखा है। अब पटना पायरेट्स की टीम जो लगातार जीतती रहती थी और इसके लिए जैसा कि आईपीएल में होता है कि कोई भी घरेलू टीम हो उसको मेजबानी करने का, अपना मैच अपने यहाँ खेलने का मौका मिलता है। हर शहरों के नाम पे जो टीम है उनको अपने शहर में मैच खेलने का मौका मिलता है। लेकिन पटना को भी 2018 तक ये मौका तो मिलता था, लेकिन 18 के बाद से ये मौका, मेजबानी करने का मौका पटना को नहीं मिल पा रहा था। अब दरअसल हुआ क्या कि जिस जगह पे ये मैच होते थे, Patliputra Sports Complex, जहां पे पटना को मेजबानी करने का मौका मिलता था, वहां पे जब 2019 में बाढ़ आती है और इस बाढ़ के चलते जो वहां का स्पेशल एक स्टेडियम बना हुआ था, क्योंकि ये फ्लोर पे खेला जाने वाला गेम है, तो जो एक खास तरीके का फ्लोर तैयार था वो पानी में डूब गया। 2019 में लगातार बारिश हुई और जिसके चलते ये कई दिनों तक ये स्टेडियम का जो फ्लोर था वो डूबा रह गया और इसके चलते ये फ्लोर खराब हो गया और तब से पाँच सालों तक मेजबानी का जो मौका था पटना को नहीं मिल पा रहा था। इसके लिए एक खास मेपल वुड नाम का एक तरी एक वुड है, एक लकड़ी का कुछ खास तरीके का लकड़ी है जिससे ये पूरा फ्लोर तैयार किया गया था, क्योंकि कबड्डी के लिए एक खास फ्लोर तैयार किया जाता है, एक खास मैट उस पर लगा होता है और ये सारी चीज़ें 2019 के बाढ़ में खराब हो गई थी। लेकिन अब जो स्पोर्ट्स प्राधिकरण, जो स्पोर्ट्स विकास प्राधिकरण है बिहार का, स्डैब के नाम से जानते हैं, स्पोर्ट्स अथॉरिटी एंड डेवलपमेंट, ये लगातार खासतौर पे काम कर रहा है और भवन निर्माण विभाग के साथ मिलकर स्टेडियम का फिर से रिनोवेशन हो रहा है, मतलब कि फिर से इसकी तैयारी की जा रही है और करोड़ों करोड़ रुपए लगाकर फिर से अमेरिका से ये सारा मेपल वुड जो होता है, खास तरीके की लकड़ी, उसको मंगाया जा रहा है, खास तरीके का मैट मंगाया जा रहा है और स्टेडियम को सजाया जा रहा है ताकि Pro Kabaddi League का जो दसवां सीजन होगा उसकी मेजबानी फिर से पटना को मिल सके। 2018 के बाद पाँच साल के लंबे इंतजार के बाद फिर से मेजबानी करने का मौका पटना को मिलेगा। पटना का जो अपना घरेलू मैच होगा उसको अपने स्टेडियम में अपने यहाँ खेलने को मिलेगा, क्योंकि इसके पहले रांची में उनको शिफ्ट कर दिया जाता था। और 2 दिसंबर से ये लीग शुरू होने वाला है। 2018 में लास्ट टाइम मैच खेला गया था और उसके बाद से फिर से कोई मैच खेलने को नहीं मिला है। पाँच साल से रांची में शिफ्ट कर दिया गया है और 2 दिसंबर से जब ये चीज़ शुरू होगा उसके पहले 8 और 9 सितंबर को खिलाड़ियों की नीलामी होंगे और उसके बाद जिन जिन शहरों में ये मैच होगा ये फाइनल होगा और इस बार पटना का नाम भी इसमें शामिल हो सकता है, इसलिए ये बड़ी खुशखबरी है। और इन आपको जैसा कि पता होगा कि Pro Kabaddi League का जो फॉर्मेट है, टीमों के बड़े बड़े सेलिब्रिटी मालिक हैं, इसके चलते बड़े बड़े बॉलीवुड के सेलिब्रिटी पहुंचते हैं। अभिषेक बच्चन खासतौर पर कई बार पटना आकर वो ये मैच देख चुके हैं। उनकी टीम जयपुर पिंक पैंथर्स का जब मैच होता है तब कई बार वो इसके लिए पटना पहुंच चुके हैं और पटना तीन बार की विजेता भी है, हमेशा से वो मजबूत मानी जाती है। तो एक मजबूत टीम के खिलाड़ी जब पटना में फिर से खेलेंगे तो जो पटना वालों को खुशी होगी वो दोगुनी हो जाएगी। बाकी देखना है आगे क्या होता है, इससे जुड़ा और भी अपडेट आएगा तो हम उसे आप तक पहुंचाएंगे। बाकी आप लोग इसके बारे में क्या कुछ कहना चाहते हैं, आप लोग इससे कितने खुश हैं, अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।